हेलो दोस्तों, आप सभी से बात करेंगे यहाँ पर sbi के बारे में। इस कंपनी के अंदर एक ऐसी धमाकेदार ब्रेकिंग न्यूज़ आ चुकी है जिससे इस कंपनी के शेयर होल्डर की किस्मत भी बदलेगी और ज़बरदस्त तरीके से इस कंपनी के बिजनेस में भी आपको तेज़ी से इम्प्रूवमेंट देखने को मिलेगी। अभी किसी के पास यहाँ पर sbi के शेयर्स अवेलेबल है या किसी निवेशक को खरीदने के लिए इंटरेस्ट है तो आप ज़रूर यहाँ पर इस वीडियो को अंडरस्टैंडिंग करना। और sbi एक कंपनी इतनी अच्छी है कि लाइफ टाइम आपको अभी चलते हुए नज़र आएगी और सालों से ये कंपनी वर्क भी कर रही है, तो आप इसका बेनिफिट ले सकते हैं। और मैं आपको बता दूं, इसमें इतना वेटेज है कि आपको अच्छे रिटर्न कमा कर दे दे। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, अभी यहाँ पर ये पाँच सौ पचास रुपये पर sbi का यहाँ पर शेयर चल रहा है और काफ़ी समय से इसने जो इम्प्रूवमेंट दिखाई है इसको और भी कंटिन्यू करने का पूरा दमखम इस स्टॉक में अवेलेबल है। क्योंकि देखिए इसमें फ्लक्चुएशन देखने को मिलते हैं बट कंपनी जाती है टॉप पर। और अभी तो इसमें आपको बता दूं, एक तो वैल्यूएशन से भी स्टॉक कोई महंगा नहीं है और साथ ही इस कंपनी में दो जो ब्रेकिंग न्यूज़ आए हैं वो इसको सपोर्ट करते आगे ग्रोथ के लिए। ऐसे तो हम यहाँ पर इसके रिजल्ट को भी ऑब्जर्व करें तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के रिजल्ट हमें अच्छे खासे देखने को मिलते हैं, रेवेन्यू वगैरह और इसके जो एनपीए वगैरह होते हैं ये काफ़ी अच्छी तरीके से इम्प्रूवमेंट में देखने को मिलते हैं। अभी इसके यहाँ पर ब्रेकिंग न्यूज़ की बात करें, SBI and Union Bank of India set to raise rupees five thousand five hundred crore rupees. तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर SBI and Union Bank ये दोनों मिलकर कितने रुपए यहाँ पर कलेक्ट कर रहे हैं, मार्केट से फंड रेज कर रहे हैं पाँच हज़ार पाँच सौ करोड़ का। और ये बहुत बड़ी बात है। और इससे क्या होगा देखिए, इनके पास लिक्विडिटी आएगी, लिक्विडिटी से यहाँ पर ही अपना बिजनेस एक्सपांड करेंगे और ये पूरी तरीके से बॉन्ड्स जो होते हैं वो लाकर पंद्रह साल के जो बॉन्ड्स होते हैं वो लाने वाले हैं और उससे ये ज़बरदस्त कमाई करेंगे। बॉन्ड्स पर इंटरेस्ट होता है और वो यहाँ पर दस से पंद्रह साल तक के कुछ ऐसे बॉन्ड्स वगैरह रहेंगे। और इसके अंदर देखिए, the bank is said to be in tail with L I C, U T I, H D F C life and I C I C I life and other companies. ये क्या यहाँ पर आपको बता रहा हूँ, ये जो नाम है ना ये कंपनियों के, एल आई सी वगैरह, H D F C life insurance, ये क्या करेंगे इनके साथ, यहाँ पर ये बॉन्ड्स वगैरह खरीदेंगे, ये सेल करने के लिए बुलाए वाले बड़े investors हैं। तो आप यहाँ पर हल्के में लेते होंगे कि sbi या यहाँ पर जैसे कि H D F C life insurance company बहुत छोटी है, कोई यहाँ पर इसमें बेनिफिट वगैरह नहीं, ऐसा आपको लगता होगा। आप थोड़ा अच्छे से समझेंगे तो पता चलेगा कितनी पावरफुल कंपनी है और इतना बड़ा फंड रेज कर रहे हैं तो इसके ऊपर अच्छा खासा यहाँ पर बेनिफिट भी मिल रहा है इन्वेस्टर को। तो जो परसेंटेज है वो भी अच्छा है रिटर्न का। और साथ ही यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस स्टॉक के अंदर चांसेस अच्छे बढ़ रहे हैं। आज भी यहाँ पर 56 लैक्स क्वांटिटी SBI के अंदर खरीद कर निवेशक ने रख ली है। एंड मैं आपको अभी इसके टारगेट के बारे में बताता हूँ। इसके टारगेट सात सौ रुपये के बताए गए हैं। बेटर क्रेडिट रेटिंग है इसकी और बहुत ही ज़बरदस्त और आउटस्टैंडिंग कंपनी इंडिया में है। आप सभी जानते होंगे, कभी विजिट किया भी होगा ना आपने, तो आपको पता होगा SBI bank कितनी सुपर चल रही है, कितना कस्टमर्स है, कितने ब्रांचेस है, कंपनी कितना अच्छे चार्जेस मारकर पैसा कमा रही है, वो आपने यहाँ पर देखा होगा और आप बहुत अच्छे से समझ भी सकते हैं इसका रेवेन्यू क्यों बढ़ रहा है, कंपनी क्यों प्रॉफिट में है और आने वाले समय में भी इसका फ्यूचर क्यों ब्राइट है, वो भी आपको अंदाज़ा आता ही होगा। इसलिए कह रहा हूँ कि SBI इस बैंक के अंदर निवेश करना काफ़ी फ़ायदेमंद रहेगा और बैंकिंग सेक्टर एक इम्प्रूवमेंट वाला और ज़बरदस्त सर्विस सेक्टर है, इसमें ग्रोथ ही ग्रोथ आने वाले फ्यूचर में दिखाई देती है। तो आई होप आप इसके साथ कंटिन्यू कर सकते हैं। सफिशिएंट आपके लिए जितनी इन्फॉर्मेशन थी वो मैंने बताई है। Thank you so much.